नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं bio Fencing के बारे में। जैसे कि आप सभी जान रहे हैं, हमारा वीडियो थोड़ा सा लेट से आ रहा है, तो हमने सोचा कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों के लिए होना चाहिए। तो ये आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर bio Fencing लगा हुआ है। तो ये काफ़ी बेहतरीन चीज़ है यहाँ पे जो bio Fencing यहाँ पे की गई है। वैसे तो साथियों, हम फेंसिंग को लेकर के लगातार वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं, जो कि कम खर्च में और बेहतरीन जो है वो फेंसिंग होती है, तार बंधाई होती है। उसमें से सबसे बेहतरीन फेंसिंग ये होने वाली है, क्योंकि इसमें जो है आपको सिर्फ लेबर कॉस्ट लगने वाला है, इसका कोई खर्च नहीं आने वाला है। बात कर लेते हैं कि bio Fencing होती क्या है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है वह कैक्टस पौधा लगाया गया है अपनी खेत की सुरक्षा के लिए। इसी तरह हम किसी भी पौधे का उपयोग करते हैं जो कि हमारी खेत को सुरक्षित कर सके जानवरों से, जैसे कि बकरियों से हो गया, जंगली सुअर से हो गया, नील गाय, गाय, इन सब चीज़ों से हमको सुरक्षित कर सके, तो उसको हम bio Fencing कहेंगे। यहाँ पर कैक्टस का उपयोग किया गया है और इसके अलावा जो अलग-अलग पौधे आते हैं जिसका उपयोग करके हम अपनी खेती को जो है वह सुरक्षित कर सकते हैं स्ट्रांगली और लंबे समय तक, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए। इसको किस तरह से उपयोग में लेना है उसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। उसके पहले मैं इसके फ़ायदे के बारे में बता दूं साथियों। जैसे कि मैंने बताया कि आपकी नॉर्मल फेंसिंग जो है वह तीन से चार साल ही चलने वाली होती है और ये लंबे समय तक चलेगी, तो इसके फ़ायदे तो सबसे पहले वही आ गए। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें खर्च जो मैंने बताया काफ़ी कम खर्च पे हमको ये मिलने वाला है। इसमें सिर्फ हमारी जो लेबर कास्ट होगी, यदि हम बड़े पौधे लगाते हैं तो गड्ढा करना हो गया, इसको ट्रांसपोर्टिंग लाना ले जाना हो गया, तो इसमें सिर्फ हमको लेबर कॉस्ट ही निकल कर आने वाला है। और इसमें जैसे बात करें, यदि हम ऑर्गेनिक खेती में आगे आते हैं तो ऑर्गेनिक खेती में जैसे कि हम आगे आते हैं तो आसपास जैसे कि केमिकल स्प्रे कर रहे हैं तो वह उड़ करके हमारी फसलों में ना आ पाए, क्योंकि हम जैसे कि मैंने आपको दो तीन पौधे के नाम बताए, उसका हम उपयोग करेंगे तो उसकी हाइट जो है हमको पाँच से छः फीट तक मिलती है, सात फीट तक मिलती है, तो वो जो है उसको क्रॉस नहीं कर पाएंगे, हमारे जो स्प्रे होगी वहीं पर रुक जाएगा, तो हमारा फसल जो है उससे प्रभावित नहीं होगा। दूसरा बात करें, अभी जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ हवाएं चल रही है, तो इससे हमारे पौधे जो हैं प्रभावित होते हैं, तो विंड ब्रेकर का भी काम करने वाला है। तो इस तरह से इससे काफ़ी फ़ायदे निकल कर आते हैं। अब साथियों हम बात कर लेते हैं कि आखिरकार इसको हमको उपयोग में कैसे लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कैक्टस का पौधा है, इसकी पौधे ज़्यादा बड़ी नहीं होती और इसे काफ़ी अधिक सुरक्षा मिल पाएगी, क्योंकि आप इसमें देख सकते हैं नोकीले नोकीले इसमें काफ़ी कांटे हैं, तो ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए देखकर ही उपयोग करना है। यहाँ पर आप लोगों को क्लोजली मैं दिखाऊंगा फार्मर ने कितने अच्छे तरीके से एक मेन तार, ये आप देख सकते हैं ये जो है जी आई वायर है, इसका उपयोग किया है। उसके बाद फिर उसको पकड़ कर रखने के लिए जो है वह ये देखिए जो लाइनोन की रस्सी आती है उसका उपयोग किया है। तो इस तरह से उन्होंने काफ़ी बेहतरीन तरीके से इसको प्रोटेक्ट करके लिया हुआ है। तो इसको आप इस तरह से लगा सकते हैं यदि आपको ये आसानी से मिल जाता है तो।
इसके अलावा जैसे कि बात करें करौंदा हो गया, करौंदे के लेकर चलते हैं और मेहंदी के पौधे हैं, तो इन सब पौधों का यदि आप उपयोग करते हैं तो इसको ग्रोथ करने में थोड़ा सा समय लगेगा। उसको आप पाँच फुट पहले आप क्या करें, एक बारबेट वायर से पहले प्रोटेक्ट कर लें। बारबेट वायर उपयोग जो है वो आपकी ज़्यादा लाइफ तो होती नहीं है, तो उस जब तक आपके पौधे बड़े नहीं हो जाते तब तक आपका बारबेट वायर जो होगा आपको प्रोटेक्ट करके रखेगा। पाँच पाँच फीट की दूरी में आपको पौधों को लगा देना है। उसके बाद फिर उसको आपको थोड़े बड़े होते तक ही उसकी देखरेख करना है। जैसे कि कुंदरू की पौधे की हम बात कर रहे हैं, उसमें काफ़ी कम मैनेजमेंट होता है, पानी वानी का देख रेख जो है शुरू में ही लगता है, उसके बाद फिर वो अपने आप सर्वाइव कर लेता है। तो साथियों, अभी आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि हमने इसमें बोला कि ये बिना किसी खर्च के होने वाली फेंसिंग है, तो अभी आप जैसे कि कुंदरू के पौधे लेकर के आते हैं तो आप लोगों को कॉस्टली पड़ने वाला है, तो आपको उसमें थोड़ी सी मेहनत करनी होगी। आप उसमें एयर लेयरिंग कर सकते हैं। अभी जो समय चल रहा है रेनी सीज़न है, काफ़ी बेहतरीन होने वाला है। या फिर आपके नज़दीकी में जो पौधे आसानी से उपलब्ध हो, जैसे कि हमारे एरिया में जो है रतन जोत जिसको बोलते हैं, ये आप देख सकते हैं उसका पौधा है। इसको बस इतने छोटे से ठांग को भी अगर हम इसके शाखा को कहीं भी पुट करते हैं तो ये ग्रो कर लेता है। तो इस तरह से देख सकते हैं पेड़ भी काफ़ी बड़ा हुआ है। तो ये आप देखेंगे बाउंड्री में ही लगाया गया है, यहाँ बहुत सारी इसकी पौधे लगी हुई हैं, तो ये पूरी तरीके से बाउंड्री से भर चुका है। नॉर्मल फेंसिंग चलती है वो अच्छा मेंटेनेंस करने पे वो आराम से 10 साल 12 साल चल जाता है, लेकिन कभी-कभी ख़राब भी हो जाता है। तो उसमें क्या है, एक लागत जो लगती है वो नुकसान में चला जाता है। इसको आप एक बार ट्राई करके देखिए, अगर ये आपके नियर बाई में है तो देख सकते हैं यहाँ पर किसान ने उपयोग भी किया हुआ है। आप लगातार वहाँ तक देखिए, पूरा उसी से bio Fencing किया गया है। इसको हम Live Fencing भी बोल सकते हैं। तो ये जो है साथियों, मैंने फेंसिंग के बारे में बताया, मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा, क्योंकि हमारी नॉर्मल फेंसिंग जो है वह कुछ समय बाद ख़राब हो जाती है और इस दे, इसकी देख रेख अच्छे से करें तो ये काफ़ी लंबी भी चलने वाली है और स्ट्रॉन्ग भी रहने वाली है। तो साथियों, वीडियो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो काफ़ी लेट में आ रही है, अब हम कोशिश करेंगे कि लगातार आप लोगों के लिए इसी तरह की अलग-अलग इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आते रहें। तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दीजिए। जल्दी मिलते हैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।